Hi honey bees, welcome to coffee bee. बात करेंगे छोटे जनाब यानी कि बेबी बॉय के बर्थडे के बारे में। सो birthday बॉय जो है उसको ना तो फूफा जी और बुआ जी की तरफ से कोई विशेष दी गई, ना ही गिफ्ट कोई देते हुए दिखी उसकी जो है बुआ। शायद से वो अपने ब्लॉग में वो क्लिप ऐड करे, जनाब ने ऐड की नहीं है ना, क्योंकि ये दोनों भाई बहन भी अभी सस्पेंस बना रहे हैं, फिर उसको सिंपैथी मिल जाएगी वगैरह वगैरह। तो मुझे लगता है वो अपनी अपने ब्लॉग में शायद से ऐड करे। बाकी जनाब के ब्लॉग में दिखाने कि उसने कुछ गिफ्ट दिया हो। चलो इनको तो छोड़ो, ये तो बुआ और फूफा है, इसके माँ बाप को देखो। जनाब जैसे ही व्लॉग शुरू करते हैं अपने ही बारे में, इतना सेल्फ ऑब्सेस आदमी मैंने आज तक नहीं देखा है, इतना सेल्फ ऑब्सेस आदमी। भाई जन्मदिन बच्चे का है, तुमने टाइटल बच्चे के जन्मदिन का रखा है, लेकिन अपनी बातें तीन मिनट तक इस आदमी ने जो है खाली अपनी बातें की कि मुझे बहुत सारी विशेज़ आई है, मुझे ये हुआ है, बहुत धन्यवाद, ये वो वो। अरे भाई बहुत विशेज़ कहाँ आई थी, वही तुम्हारे जो है चेले चपाटों ने किया था, है ना, जहाँ जो तुम्हारे हेयर ड्रेसर ये वगैरह वगैरह। बाकी एक जो पिनीत है उसने किया था तुम्हें। अच्छा पिनीत और पोनी पोनी टक्कड़ जो है उसने भी कमेंट किया था, तो पोनी टक्कड़ के साथ शायद इसका म्यूजिक वीडियो आएगा क्रिंज सा, वही कॉन्स्टिपेटेड एक्सप्रेशन देगा, गाइस चीज़ें होगी, चीज़ें हो जाएगी, है ना। तो पोनी टक्कड़ के साथ वीडियो आएगा, क्योंकि पोनी टक्कड़ को ये आदत है, जितने भी ये जो आ, जो इंस्टा सेलिब्रिटीज़ है या तो यूट्यूब के जो भी क्रिएटर है उनके साथ वो बनाता रहता है। तो पोनी कक्कड़ के साथ ये कोई म्यूज़िक वीडियो आने वाला है जनाब का। और नौटंकी क्वीन देखो, पिपी का माँ, मतलब एक एक जो होता है ना कि भाई हमें फील आए, ऐसा अंदर से ऐसा हो, वो लागनी, वो जो फीलिंग है वो खाली नल्ले जनाब के लिए दिखती है इसके अंदर। ऐसा लगता है कि वो उसका बेटा है, बड़ा बेटा। बच्चे के जन्मदिन पर खाली एक दो लाइन लिख दी और जो है सूट को प्रमोट कर दिया, है ना, ये कमाई का जरिया है। वैसे बच्चा मानना पड़ेगा, कमाई का जरिया तो खुद बच्चा है बेचारा, एक साल से प्रॉप की तरह यूज़ किया जाता है। हे हे क्या कर रहा है, हे एक्सप्रेशन दे दे, हे हे कार चला के दिखा। यही किया है इन लोगों ने पिछले एक साल में। अच्छा बच्चा जो है गरम काढ़ा अंकल के साथ नीचे घूम रहा था, ठीक है, वो शायद से वॉक पर लेकर गए थे, वो जो बैठा था उसमें और वो जो है चला रहे थे। अब जनाब को यहाँ से भी कंटेंट निकालना है, वहाँ जो अम्मी के घर पे से है क्या कर रहा है, हे हे इधर देख इधर देख। अरे नालायक आदमी, ये तुम्हारा फ़र्ज़ है अपने बच्चे को घुमाने लेकर जाने का, और तुम्हें जो है खाली बस ये बच्चा क्या कर रहा है क्या नहीं, कैसे बच्चे को जो है घुमाने लेना जाने, सनलाइट मिले बच्चे को, गार्डन में लेकर जाओ, ऐसा कुछ नहीं, बस बच्चे से है है क्या है चीज़ें और है है इसका ख़त्म ही नहीं हो रहा है। और जन्मदिन बच्चे का है तो भी इस आदमी ने अब अपने अपने प्रति वो कर दिया कि आप लोगों ने विशेष की मेरा बिल्ला बोर्ड, बिल्ला बोर्ड क्या होता है भाई, बिल बोर्ड होता है, बिल्ला बोर्ड क्या होता है। और सच में देखो ये जो एडिटिंग थी ना रेड और वाइट वाली, वो अंकित की एडिटिंग थी, ठीक है। मैं हर एक एडिटर की एक स्टाइल होती है, तो अंकित की जो एडिटिंग स्टाइल है वो वो जनाब का पूरा वीडियो ही एडिट करके भेजा था उसने, ठीक है। ये जो भी वहाँ पे तीन लोगों का नाम मेंशन किया, हाँ उन्होंने वहाँ पे सब वो करा होगा अरेंजमेंट, लेकिन ये एडिटिंग तो अंकित की ही थी। तो मुझे लगता है इन सब के बीच में वही इंसान है जिसने जनाब को वो डिजर्विंग विनर वाला अवार्ड भेजा था, है ना? क्योंकि मैन चाइल्ड की ईगो में बूस्ट वही करती है, वो इंसान जो है उसको अच्छे से पता है कि मैं किसके बारे में बात कर रही हूँ, तो ये उसी की कारस्तानी है। और ये सब ना, ये सब जो है स्पेशल ट्रीटमेंट, स्पेशल फील कराना, एक नार्सिसिस्ट इंसान को ही अच्छा लगता है ना कि उसकी तारीफ़ें होती रहे, उसको स्पेशल फील कराए, चार लोग हमेशा उसकी जो है ईगो को बूस्ट करते रहे, तो ये उसी की जो है भाई निशानियाँ रहती है। और बाकी लोग पता नहीं उसकी ईगो क्यों बूस्ट करते हैं, मुझे तो पता है वैसे क्यों ईगो बूस्ट करते हैं। बाकी जो नीचे वाले उनका ये है कि भाई वो भरण पोषण करता है, और ऊपर वाले ऐसा है कि जैसा उनकी मम्मी के साथ हुआ वैसा उनके साथ ना हो, क्योंकि उनकी मम्मी की भी दो शादियाँ टूटी है, पहली शादी भी उनकी टूटी थी और दूसरी भी टूट गई उनके पापा के साथ। तो एक डर है कि भाई वो ये शादी चल जाए, इसीलिए कुछ किसी भी कीमत पर इस शादी को तोड़ना नहीं है। इस शादी को बचाने के लिए हर हद पार कर जाएगी मक्खी मैडम। तो ऐसा पूरा सीन है, ठीक है। इसीलिए छोटी छोटी बात पे वो तो बहुत अच्छे हैं, मेरी अम्मी ये, मेरे जनाब वो, ये बेर मिनिमम चीज़ें होती है, लेकिन उसको भी पता है ये बेर मिनिमम है। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि उसको पता नहीं, उसको अच्छे से पता है वो क्या बोल रही है, ये बेर मिनिमम है। लेकिन जैसे मैंने बोला कि वो डर है। और जो मैंने वो लेटेस्ट वाला ब्लॉग देखा उसमें तो मेरी रिस्पेक्ट जो पेनू आंटी के लिए थी वो भी ख़त्म हो गई, क्योंकि देखो वो भी कहीं ना कहीं जो है सेम चीज़ है कि भाई एक्टिंग एक्टिंग एक्टिंग, बहुत
प्यार मिला है तो ये बहुत अच्छा दामाद है और ये लोगों ने मुझे बहुत प्यार दिया है।
अगर इतना प्यार देते ना तो आप ये बोल के पुणे नहीं चली जाती जब ये लोग बेंगलोर गए थे कि मैं अकेली यहाँ क्या करूँगी। इतना ज़्यादा प्यार मिलता था तो ऐसा नहीं करते थे। लेकिन वो क्या सीन है मैं नेक्स्ट पॉडकास्ट में आपको बताऊंगी कि ऐसा उन दोनों माँ बेटी ने बोला। तो मैं ये बोल रही थी कि जो जनाब है उसको वो काम करना चाहिए था बच्चे के घुमाने का, है ना। वो गरम काढ़ा अंकल बेचारे निभा रहे, पिछले एक साल से मैं देख रही हूँ गरम काढ़ा अंकल ही निभा रहे, चाहे बच्चे को गोद में लेकर घुमाना हो चाहे वो है, गरम काढ़ा अंकल और पेनू आंटी दोनों ही जो है माँ बाप का फर्ज निभा रहे हैं। ये तो <laughs> अरे अरे मेरा बेबी बॉय, क्या कर ले हो, हाँ? अम्मी को अम्मी को परेशान करोगे? अरे मेरा बेबी बॉय, अरे अरे बेटिया, अरे मेरा बेबी, बस यही करे यही करे, अम्मी को परेशान करोगे। हाँ अम्मी अम्मी अम्मी, स्वर्ण अक्षर में लिख दे तुम, तू उसकी अम्मी है, अम्मी अम्मी अम्मी, हाँ तू उसकी अम्मी है। हो गया हो गया हो गया, ठीक है हो गया, कोई ट्रिगर नहीं हो रहा। और ट्रिगर हो भी कैसे भाई, <laughs> ये औरत पहली बार थोड़ी है, ये पहले एंथोनी बन गए थे, पहले जो है जीसस ब्लेस you, अब अल्हम्दुलिल्लाह सुकून हो गया है, अब जो भगवान तुम्हें सुखी रखे वो तो कब का छोड़ दिया मैडम ने। तो ऐसा पूरा सीन है। तो जद्दोजहद यही है कि जो मम्मी के साथ उसके हो रखा है, जो भी हुआ है वो वो ना हो दूसरी बार। तो इसीलिए डोरमेट और मम्मा डोरमेट ये दोनों है ना,
ये बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा दामाद है।
तो पहले से क्यों नहीं रखता है इतना अच्छा दामाद है, आप अकेले क्यों वहाँ पे रहती थी है?
कब आई है यहाँ पे? जब उसकी डिलीवरी आने वाली थी, जब इसको बच्चा हो गया तब अपनी माँ को बुलाई। अगर इतना अच्छा दामाद, इतनी अच्छी बेटी, इतना अच्छा सब होता तो कब की आके रहती थी ना। लेकिन ये ये कि मंजी हुई एक्ट्रेस की मंजी हुई माँ है, है ना। जब ये स्ट्रगल कर रही थी एक्टिंग का तो इसके सामने स्क्रिप्ट वगैरह पढ़ती थी। अब देखा है अपनी बेटी को एक्टिंग करते तो इनको भी अच्छी खासी एक्टिंग आ गई है। सीन पूरा ये है। और जनाब का वो खराब सा एडिट <laughs> बिला बोर्ड पे आया था, बिला बोर्ड पे। <laughs> वाह जनाब वाह, कॉन्ग्रेचुलेशन जनाब। बाय the way बिला बोर्ड पे कोई भी जो एक सर्टन अमाउंट देकर कुछ चालीस या सौ डॉलर, मैंने एक थ्रेड पढ़ा था रेडिट पे, वहाँ पे बता रहे थे कि कुछ सौ डॉलर देकर जो है कोई भी अपना नाम या तो बर्थडे विशेष जो है वो वहाँ पे आ सकता है बिला बोर्ड पे जनाब। तो आपने कोई तीर नहीं मार दिया, ठीक है, इतना कोई आप स्पेशल नहीं है। बुर्ज खलीफा पे, बुर्ज मैडम की लैंग्वेज में बुर्ज खलीफा पे आता तो बात अलग होता था, बिला बोर्ड पे तो आता ही रहता है। खैर, सबसे जो बढ़िया गिफ्ट थे मुझे लगे पंकित के और उसकी फियांसी के, ठीक है। उसने वो जो सिल्वर की सिगड़ी होती है ना, सिल्वर चेन और उसमें पेंडेंट था जो कि उसके सेम जनाब जैसा ही, वो गिफ्ट करा और साइकिल गिफ्ट की जो कि वो बच्चे के बहुत ही मतलब काम में आएगी और चांदी जो है वो पहनते हैं तो भाई वो पहने रखेगा। उससे पहले भी उसने कुछ क्ले आर्ट का जो है उसको गिफ्ट किया था, जहाँ पे हम जनाब थे, मैडम थे, जनाब के कॉन्स्टिपेटेड एक्सप्रेशन थे और बच्चा था। तो उसके जितने भी गिफ्ट्स रहते हैं वो बहुत यूज़फुल रहते हैं। और उससे भी पहले जब बच्चा हुआ था तब उसने जो घोड़ी लाया था, जो बेड है वो लाए थे, जो बच्चे के लिए बेबी जहाँ पे सोता है, तो वो भी अभी भी काम आ रहा है। तो उसके गिफ्ट जो है बहुत ज़्यादा सोच समझ के वो देता है, क्योंकि इसी वजह से तो भाई उसकी गिफ्ट शॉप है तो उसको बेसिक नॉलेज तो होगी ही। जहाँ पर बाकी मौदाहा मंडली है वो हाथ में ऐसे पचास पाँच सौ पाँच सौ रुपये दे रहे थे, वो भी बिना एनवलप के। इनका भी ठीक है, पाँच सौ रुपये से ज़्यादा नहीं, क्योंकि देखो इनके माँ बाप खुद एक्साइटेड नहीं है बच्चे को जन्मदिन को लेकर, तो दूसरों से आप क्या ही एक्सपेक्टेशन रख सकते हो। लेकिन बुआ जी जो है, बुआ जी बुआ जी को देखा था जब बारी आती थी सबके मुंह पे कैमरा थोप कर कि कैसा लगा, कैसे एक साल बदला, तो बुआ जी ने वहाँ भी जो है मौका नहीं छोड़ा। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज़्यादा रौनक आ गई है, बहुत ये है। जनाब की बोलती बंद, रौनक का नाम सुन के, जनाब की <laughs> रौनक शब्द सुन के, नाम नहीं, रौनक शब्द सुनकर जनाब को पता नहीं कहाँ जनाब गहरी सोच में चले जाते हैं, ये क्या याद आने लगता है, जनाब की बोलती बंद हो गई, चीज़ें है ये है वो चीज़ें भी बंद हो गई जनाब की, कुछ नहीं। और ये बाल <laughs> बालू बड़ी है चालू भाई, बहुत रौनक आ गई है, वाह बालू अच्छे शब्दों का चयन कर रही हो तुम। और भाई जब वो चंकित और उसकी फियांसी गिफ्ट दे रही थी तब ये मक्खी की ओवर एक्टिंग, अल्ले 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 अल्ले, बस हो जा बहन, बस हो जा, नहीं सहा जा रहा तेरा अल्ले। जनाब को कस्टमाइज अवार्ड तो मिला, लेकिन एक अवार्ड तो हम सब अपनी तरफ से देंगे ये झेलने के लिए। भाई इसको पंद्रह मिनट झेलना इतना मुश्किल हो रहा है, वो आदमी कितने सालों से झेल रहा है भाई, हेड्स ऑफ you जनाब। सच में एक वो नकली अवार्ड मैडम ने खुद ने भेजा था, अब हमारी तरफ से आ जाएगा, आपको मिल जाएगा, don't worry, है ना भाई।
हिम्मत लगती है ये सब झेलने के लिए, ये बात तो है। और हाँ, जो मौदा मंडली है बेचारी, वो खामखा ट्रोल होते हैं, ये मक्खी का दिमाग रहता है, उनको इंस्ट्रक्शन दिए जाते हैं, फ़ोन किए जाते हैं कि अब आ जाइए ऊपर, तब वो जाते हैं बेचारे, बाकी उनको नो एंट्री है। मक्खी जो है उन्हीं की चलती है, चाहे वो जितना जनाब को चढ़ा ले, जनाब जनाब के पहले देखो, जनाब की पहले भी नहीं चलती थी, जनाब के इंटरव्यूज़ देखो एकदम चोमू सा कुछ ये बोलने ही नहीं देती थी, हेलो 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 हेलो। तो ये बहुत ज़्यादा डोमिनेटिंग है, ये दिखाती ऐसा है कि अले जनाब का बहुत ज़्यादा you know जनाब का ओपिनियन बहुत मैटर करता है। अम्मी ये है, असलियत ये है कि अम्मी की एक नहीं चलती है और जनाब की भी एक नहीं चलती। ये मक्खी मैडम ये सब जो है भाई चलाती है, अपनी मर्जी का चलाती है, और इसी वजह से चालू के साथ इसका जो है रिफ्ट है कि अब चालू जो है वो नहीं चल पाती है इसके अकॉर्डिंग, वो उसका पति आ गया तो भाई वो उसके पति के जो है बातें मानती है, तो मक्खी मैडम को ये बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं हो पाता। तो ये बेबस लाचारी ये सब नाटक है और ये मुझे किसी क्लोज सोर्स ने बताया है, ठीक है। तो मक्खी मैडम जितना बनती है ना तो उतनी वो बेचारी है और ना इतनी भोली है, और ना इसको सब अच्छे से पता है कि कैसे क्या करना है, है ना। तो मक्खी मैडम मैडम जो है डम्ब नहीं है। अच्छा क्या बोल रही थी जब बच्चा नीचे बैठकर केक का जो केक कटिंग हो रहा था, अम्मी ने जो है एक साइज बड़े कपड़े लिए हैं ताकि दो साल चले। टिपिकल अम्मी। <laughs> टिपिकल अम्मी नहीं हो बहन तुम, टिपिकल अम्मी जो रहती है ना वो छोटे मोटे स्टोर से ले लेती है कपड़े अपने बच्चे के लिए, है ना, क्योंकि पता है कि भाई बच्चे के कपड़े जो बच्चे बड़े होते रहते हैं तो इतना खर्चा करके कोई फायदा नहीं, वो टिपिकल अम्मी होती है। तुम जो हो वो माँ हो जो जियो मॉल हर दूसरे दिन पहुंच जाती है इतनी सारी शॉपिंग करने के लिए, तो भाई हर माँ ऐसा नहीं करती है। टिपिकल अम्मी, टिपिकल माँ होती है, वो इतनी शॉपिंग नहीं करती है, ना ही उतना टाइम रहता है उनके पास, है ना। तुम्हारे पास काम क्या है भाई, उठो जियो मॉल जाओ, गाड़ी में बैठो, आ जाओ, हो गया। और वहाँ पे <laughs> आपको पता ही होगा मेरी फेवरेट चाय है। अरे बहन तुम्हारी फेवरेट चाय है, लेकिन हर रोज़ वहीं पहुंच जाओगे इतनी दूर बच्चे को लेकर, तब तुम्हारा बच्चा क्रैंकी नहीं हो रहा, तब तुम्हारे बच्चे को जो है ये इतने सारे लोग वहाँ पे होते तब तकलीफ नहीं है, और जब सेट पे जाती है तब तकलीफ नहीं है, लेकिन जन्मदिन पे तकलीफ हो जाएगी बच्चे को, बच्चा क्रैंकी हो जाएगा। अच्छा बहाना है, आएगा कौन मैडम। अच्छा अम्मा दा डोल ने पहले एक रुपया भी नहीं दिया था बच्चे के हाथ में, मतलब पैसे या तो कुछ गिफ्ट तो लाए ही नहीं क्योंकि एफर्ट नहीं लगाते, वो भी कुछ कम नहीं है और ये भी नहीं है। मैं बोली ना सब इक्वल है, लेकिन कनिंगनेस के मामले में भाई मैडम पूरी लिस्ट में टॉप पर है। भालू का देखो, भाल बॉयफ्रेंड तो किसके नहीं होते, प्यार किसको नहीं होता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि भालू का शेडी पास्ट हो, उसने उस पर ये जो है भाई एलिगेशन हो कि उसने अपने बच्चे को छोड़ रखा है, तो ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन मक्खी का पे है और कंफर्म है, है ना। तो वो जो लेडी अपने पास्ट से ए टू जेड चीज़ें जो है भाई एकदम वाइप आउट कर सकती हो, कुछ भी कर सकती है दुनिया में। ये हो गया। मैंने आ, मैं मैं दो दिन से आपको बता पॉडकास्ट नहीं बना रही थी, तो मुझे किसी ने मैसेज पे बताया कि आप उस लेडी को सपोर्ट कर रहे हो, उस लेडी को आप फेवर करो, उसके लिए आपको सिंपैथी जिसने ऐसा सब कांड कर रखे हैं। आप ये सब भूल रहे हो कि भाई वो कैसी थी। और बहुत सारे लोग करते हैं कि मैटर नहीं करता उसका क्या था, बच्चे क्यों नहीं मैटर करते भाई? जो इंसान यहाँ के प्रीचिंग करता है कि हम ऐसे हम वैसे, मैं पहली बार बनी, क्यों नहीं मैटर करते उसके बच्चे? क्यों वो सब मैटर नहीं करता है? बिल्कुल मैटर करता है, है ना। प्रीचिंग कर रहे हैं कि मैं पहली बार मम्मी बनी हूँ, ये है वो है, क्यों मैटर नहीं करता है? वो सब बहुत मैटर करता है। मैटर तब नहीं करता था अगर वो ज्ञान नहीं देती थी, है ना, लेकिन ज्ञान भर भर के इसने ये किया इसने वो किया, बे जाओ। और हाँ, भालू को इस बात का भी मुझे लगता है बुरा लगा होगा कि जो उसने इतना महंगा हैम्पर बनवाया था ईद के दिन ये बेबी रू के लिए, और दूसरे दिन ना डस्टबिन के पास पड़ा हुआ था, नीचे ऐसे ही जो है डस्टबिन के पास पड़ा था। तो इतनी वैल्यू करती है मैडम। और इतने सारे कपड़े आए थे जब पहली बार वो जो कितने सारी बुआ ने भिजवाए थे सब कपड़े, जो बच्चे के लिए इतना चांदी का सब सामान भिजवाया था, एक भी जोड़ी कपड़ा इन लोगों ने पहनाया नहीं। ये जो टिपिकल अम्मी बन रही है कि दो साल चलेगा वो बोल रही है उसने, ठीक है, इतने सारे कपड़े आए थे कभी भी नहीं पहनाए, वही जो है भाई जियो मॉल के ब्रांडेड कपड़े पहनाने। और टिपिकल अम्मी बनती है, टिपिकल अम्मी है, भाई जा टिपिकल अम्मी है। खैर छोड़ो भाई, जो भी हो, हो जैसा भी हो, लेकिन भालू अप्पी को गिफ्ट तो लाना चाहिए था कि ये बुरे है लेकिन किया बहुत, ये बात है। तो मैं ये बोल रही हूँ कि सबके सब एक थाली के चट्टे बट्टे हैं, लेकिन वही है कि ये टॉप लिस्ट पर है, इसका भूलना नहीं चाहिए कि ये शेडी बहुत है भाई ज़्यादा और इसने क्या कर रखा है, नहीं भूलना चाहिए क्योंकि प्रीच कर प्रीच नहीं करती तो भूल जाना चाहिए था, है ना, कि भाई हम नज़रअंदाज भी कर सकते थे, ये क्या है, बहुत प्रीचिंग करती है, ऐसा नहीं वैसा नहीं, ये है वो है। अबे जाओ, तुमने अपनी ज़िंदगी में सुकून देखा नहीं और अभी भी तुम जो है ना बेयर मिनिमम चीज़ों को सुकून में काउंट करती हो जो कि है नहीं, तुम डिलुलू वुमेन हो एक नंबर की। अच्छा हाँ, जनाब की एक चीज़ मुझे अच्छी लगी जो थी सेल्फ सर्विस वाले, है ना, कि भाई खुद ही जो है परोस के खा लो, इसमें ये रखा है उसमें वो रखा है, तुम जो है भाई खुद से जो है सर्व करके खा लो, तो वो उसका अच्छा लगा कि भाई वरना तो सबके हाथ में मेहंदी लगी रहती है, कोई जो है खा वो नहीं करता है। अच्छा हाँ, मेरे हिसाब से इतना कनिंगनेस अगर दिखाते हैं ये लोग और ऐसा ऐसा सब कर रही है और भालू को गालियाँ पड़ रही है, तो भालू को अपनी साइड रखनी चाहिए। क्यों भाई अपनी साइड तुम नहीं रख रही हो? क्योंकि ये जो सोशल मीडिया पे बातें आती है ना, वो ठीक है एक वक्त के बाद लोग बात करना बंद करते हैं लेकिन भूलते नहीं हैं। तो यहाँ पे जो भी है वो लोग भूलेंगे नहीं, हमेशा तुम्हें जो है ब्लेम किया जाएगा बहुत सारी चीज़ों को लेकर, तो तुम्हें अपना पक्ष रखना चाहिए। ये म्यूट करके कुछ नहीं होगा। अगर उस दिन तुमने गुटके को बोल देने दिया होता तो क्या जाता था। और एक सिक्के को डेफिनेटली दो पहलू होते हैं, ठीक है। ये मक्खा मक्खी कोई दूध से धुले हुए नहीं, स्पेशली ये मक्खी, मक्खा तो फिर भी मक्खा तो है, मक्खी का क्या ही चलता है, उसका तो बस चीज़ें चीज़ें करके दिन गुजर जाता है, मक्खा का नहीं। मक्खी बड़ी चतुर चालाक है, ये तो मुझे ये लेटेस्ट ब्लॉग से भी पता चला कि कितनी चालाक है ये औरत।
मक्खी को छोड़ो, सुट्टो बेगम की बात सुनो। सुट्टो बेगम कहती है पता ही नहीं चला कब पेट में था, एक साल हो गया, पता ही नहीं चला। आपको कैसे पता चलेगा? आप तो अपनी मेहंदी लगाने में जो है मॉल में घूमने जाने में और सिंहासन पे अपना राज, राजगद्दी पे बैठ के हुक्म चलाने में बिजी थी। आपको कैसे पता चला होगा? नानी बनी नैनी को पूछो। नानी बनी नैनी चाहे भाई वो अपनी बेटी के लिए वो पक्ष लेते, जनाब को चटम चटाई करती हो जो भी है, और जनाब को चटम चटाई भी <laughs> बेटी की चलती है, जनाब तो खाली एक मोहरा है बेचारा, जनाब की क्या ही चलती है। लेकिन वही है कि तारीफ करनी पड़ती ताकि लोगों को लगे कि मेन आदमी जो है जनाब है, जनाब की चलती है, लेकिन हकीकत यह है कि मक्खी की चलती है उस घर में, जनाब की एक नहीं चलती है। तो सुट्टो बेगम जो है उनको पता नहीं चले, चलेगा भी कैसे भाई? आप अपने में ही सेल्फ ऑब्सेस्ड जितने हो आप अपने में ही रहते हो हमेशा, है मेहंदी में वो में, चाहे बेटे के साथ कुछ हो चाहे बेटी के साथ कुछ हो चाहे कौन पोता, आप आग लगे बस्ती में, सुट्टो बेगम अपनी मस्ती में, ऐसा पूरा है। अच्छा उसके बाद सबसे रिव्यू लेगा, कैसे लगा कैसे लगा? अरे भाई मूवी है क्या कोई, है कोई खाने की चीज़ है वो जो कैसा लगा कैसा लगा? अजीब बेवकूफ़ लोग हैं भाई। कैसा लगा कैसा लगा, नहीं अच्छा लगा तो क्या करोगे? अमेज़न का प्रोडक्ट है जो रिटर्न कर दोगे। अजीब पागल लोग हैं। चलिए जी फिलहाल के बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट पॉडकास्ट में, अपना ध्यान रखिएगा, बाय बाय।